दोनों हाथों में लड़ू High Dividend और High Appreciation Stocks ये वो शेर होते हैं जो निवेशकों को दोहरा फाइदा देते हैं नमस्ते दोस्तों आज हम बात करेंगे ऐसे शेरों की जो आपको High Dividend और High Appreciation दोनों देते हैं यानि एक तरफ कंपनी आपको मुनाफ़े में हिस्सेदारी दे रही है तो दूसरी तरफ शेर की कीमत भी बढ़ रही है ऐसे शेरों में निवेश करना एक बहतरीन रण नीती हो सकती है जब कंपनी अच्छा मुनाफ़ा कमाती है तो वो अपने शेर धारकों को डिविडेंट के रूप में हिस्सा देती है ऐसे शेर ढूंडना किसी खजाने से कम नहीं होता ये शेर न केवल आपको नियमित आय देते हैं बलकि समय के साथ उनकी कीमत भी बढ़ती है लेकिन घबराइये मत आज हम आपको ऐसे ही पांच शांदार शेरों के बारे में बताएंगे ये शेर आपके पोर्टफोलियो को मजबूत बना सकते हैं याद रखिए शेर बाजार में निवेश जोखिम भरा हो सकता है हर निवेश के साथ जोखिम जुड़ा होता है इसलिए सतर्क रहना जरूरी है इसलिए पूरी जानकारी और रिसर्च के बाद ही निवेश करें सही जानकारी और समझदारी से किया गया निवेश ही आपको अच्छे परिणाम दे सकता है पहला दाम यह कंपनी निवेशकों के लिए एक बहतरीन विकल्प साबित हुई है रिलाइन्स इंडस्ट्रीज भारत की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक है इसकी स्थापना धीरू भाई अमबानी में की थी और अब इसे मुकेश अमबानी चला रहे है यह तेल और गैस से लेकर टेलीकॉम और रिटेल तक कई क्षेत्रों में काम करती है इसके अलावा यह पेट्रो केमिकल्स, प्राकृतिक गैस और डिजिटल सेवाओं में भी अग्रणी है इसका प्रदर्शन हमेशा से ही शांदार रहा है और यह लगातार डिविडेंड भी देती आ रही है निवेशकों को हर साल अच्छा रिटर्न मिलता है रिलाइंस में निवेश करके आप लॉंग टर्म वेल्थ क्रियेशन कर सकते हैं यह कंपनी आपके वित्तिय लक्षियों को पूरा करने में मदद कर सकती है और आपके भविश्य को सुरक्षित बना सकती है दूसरा मौका HDFC Bank भरोसे का दूसरा नाम बढ़िया डिविडेंड HDFC Bank भारत के सबसे बड़े प्राइविट सेक्टर बैंक में से एक है इसकी फाइनांशल हेल्थ बहुत मजबूत है और यह लगातार डिविडेंड भी देती आ रही है HDFC Bank में निवेश करना एक सुरक्षित और फाइदेमंद विकल्प माना जाता है तीसरा निशाना Infosys IT सेक्टर का सितारा लगातार डिविडेंड Infosys भारत की दिगज IT कमपनियों में से एक है जो अपनी उत्रिष्ट सेवाओं और नवाचार के लिए जानी जाती है यह दुनिया भर में अपनी सेवाएं देती है और लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रही है जिससे इसकी साख और भी मजबूत हो रही है Infosys अपने शेर होल्डर्स को नियमित रूप से डिविडेंड देती है जिससे निवेशकों का विश्वास और भी बढ़ता है IT सेक्टर में ग्रोथ की वज़ह से Infosys एक आकरशक निवेश विकल्प बन गया है इसके साथ ही कंपनी की स्थिर्ता और भविश्य की संभावनाएं इसे और भी महत्वपूर्ण बनाती है चौथा वार TCS दिगज IT कंपनी, ग्रोथ और डिविडेंड का संगब TCS भारत की सबसे बड़ी IT कंपनी है इसका Global Presence और मस्बूत Business Model इसे डिविडेंड और ग्रोथ दोनों के लिए एक बेहतरीन विकल्प बनाता है हाल ही में TCS ने अपने शेर होल्डर्स को अच्छा डिविडेंड दिया है पाच्वा प्रहार हिंदुस्तान यूनिलीवर भारत की सबसे बड़ी FMCG कंपनियों में से एक है यह लगभग हर भारती अघर में इस्तिमाल होने वाले प्रोड़क्ट्स बेचती है इसका Strong Brand Portfolio और Wide Distribution Network इससे डिविडेंड के मामले में एक attractive stock बनाता है सोच समझ कर निवेश करें, मुनाफ़ा कमाएं दोस्तों, ये थे कुछ शेयर जो आपको High Dividend और High Appreciation दोनों का फायदा दे सकते हैं लेकिन याद रखें, शेयर बाजार में रिस्क होता है इसलिए निवेश करने से पहले अपनी Risk Appetite और Financial Goals को ध्यान में रखें Happy Investing!